हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो आज मैं सोच रही हूँ कि अब पूरी फैमिली यही पी के रहेंगे। <laughs> जब भी मौसम चेंज होता है ना, ख़ास करके ग्रीष्म ग्रीष्म ऋतु की जो शुरुआत होती है, चैत का जो महीना होता है, उसमें ऐसे फ्लावर्स खूब सारे ऐसे लुधक पुधक के भर जाते हैं और ऐसे में हमें लगती है प्यास, साथ में मन करता है कि वज़न भी थोड़ा कंट्रोल में रहे। तो इसी सबको सोच करके एक DETOx water में शेयर कर रही हूँ, जिसके लिए मैंने लिया है डेढ़ चम्मच सौंफ, एक चम्मच अजवाइन और एक चम्मच मैंने यहाँ पर लिया है सेंधा नमक। तो इन सारी चीज़ों को मैं यहाँ पे जो मुसल होती है ना, छोटी वाली जो दस, क्या बोलते हैं इसको <laughs> मतलब कुटनी बोलते हैं ना इसको, तो उसमें मैंने इसको दरदरा ऐसे कूट लिया है। बहुत ज़्यादा महीन तो ये नहीं होगा, बस हल्का दरदरा हो गया है। और चाहिए आपको बहुत ही मतलब ऐसे पुदीना, हरा पुदीना। तो पुदीना ना मेरे पास ऐसे था नहीं अलग से, तो मैं यहाँ पर अपने ही गार्डन का जो होता है ना, गमले में जो जैसे आ जाते हैं या हम उगाते हैं, तो उसी में से थोड़ा सा मैं लेके आई हूँ। तो फ्रेश पुदीना है, आप चाहें तो बाहर से बाज़ार से मंगवा लें। और एक मुट्ठी पुदीना तो यहाँ लग ही जाएगा, मेरा थोड़ा सा कम है तो कोई नहीं, इतने से भी काम चला सकते हैं। तो चलिए इसके पहले पत्ते छांट लेती हूँ, क्योंकि इसके जो डंडियाँ होती है ना वो मत डालिएगा, क्योंकि हो सकता है उसमें मतलब आपको इतना स्वाद नहीं आए। तो पुदीना छांट लिया, अब हमें काटना है खीरा। तो बिल्कुल ही फ्रेश खीरा होना चाहिए, पुराना खीरा मत डालिएगा, उससे कड़वापन आ सकता है। तो यहाँ पर खीरा को देख सकते हैं कि मैं थोड़े चॉप चॉप कर रही हूँ, मतलब थोड़े मोटे स्लाइस ही काट रही हूँ। तो मैं यहाँ पर एक खीरा काटा है और मैं यहाँ पर जो पानी बना रही हूँ ना, कम से कम दो ढाई लीटर बना रही हूँ। तो चलिए पुदीना और खीरा तो कट गया है, तो इसको साइड करके रखते हैं। और भी चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी तो आपको धीरे-धीरे मैं दिखाती रहूँगी। और ये DETOx water कई तरह से बनाए जाते हैं, मैं जो बना रही हूँ आप ये भी बना करके पी सकते हैं, ये बहुत टेस्टी होता है। तो मैं यहाँ पर ले रही हूँ दो नींबू, और दोनों नींबू को मुझे छोटे-छोटे टुकड़े में काटने हैं। अगर आप इतनी छोटे-छोटे टुकड़े में काटेंगे ना तो इसका जो खट्टापन है ना पूरी तरह से पानी में जाएगा। बड़े टुकड़े भी काट सकते हैं, पर स्लाइस में काट लीजिएगा तब ज़्यादा अच्छा रहेगा। और बचपन में हम जैसे नींबू शरबत पीते थे ना, तो उसमें पुदीना वगैरह नहीं डालते थे, बस ऐसे ही नींबू डाला, चीनी डाली और बस पी लेते थे, तो उसको हम लोग शरबत बोलते थे। तो वो शरबत नहीं है, अब ये DETOx water थोड़ा अलग टाइप का है। इससे आपका जो बॉडी का जो, जो भी गंदा चीज़ होता है, जैसे कि हम बहुत सारी चीज़ें खाते रहते हैं, तो सब डिटॉक्स हो जाता है। यहाँ पर मैंने लिया है बिल्कुल ही गुनगुना से भी थोड़ा सा कम ऐसा पानी, मतलब हल्का सा गर्म हो बस। उसके अंदर जो मसाले हमने पीसे थे वो डाल दिए। अब यहाँ पर ले रही हूँ एक बड़ा सा शीशे का मेरे पास है मर्तबान, जो कि जार टाइप का है, और इसमें एक टोटी भी लगा हुआ है, मैं पानी के लिए लिया था मैंने, तो पानी तो मैं इसमें बहुत ही कम रखती हूँ, लेकिन ये शरबत वगैरह बनाने में ही बड़ा अच्छा काम आता है। तो इसके अंदर मैंने डाल दिए पुदीना, साथ में नींबू, और इसको कूटने के लिए मुझे कोई लंबा चीज़ नहीं मिल रहा था तो मैं यहाँ बेलन से ही इसको कूट रही हूँ। तो इसको ना अच्छे से आपको कूटना है, अच्छे से मीन्स कि बिल्कुल ही ऐसा नहीं कि एकदम थुकचा हो जाए, लेकिन हल्का सा आपको कूटना है जिससे कि थोड़ा सा वो टुकड़े टुकड़े में हो जाए। और नींबू को भी आपको थोड़ा बहुत कूटना है जिससे उसका जो जो जूस है वो हल्का सा निकल जाए। और इस तरह से करेंगे तो ये होगा कि पानी ना बिल्कुल ही खट्टा हो जाएगा। तो चलिए यहाँ पर आप चाहे तो बेलन भी ले सकते हैं बड़ा वाला, मेरे पास थोड़ा छोटा वाला था। उसके बाद हम ये डालेंगे ये सौंफ वाला पानी। तो आप चाहे तो छान के भी डाल सकते हैं, आप चाहें तो बिना छाने भी पूरी तरह से डाल दें, ये फ़ायदा ही करेगा, कोई नुकसान नहीं करेगा। एक छोटा सा नींबू का टुकड़ा इसके अंदर आ गया। अब इसके अंदर डालेंगे संतरा। अगर आपके पास बड़ी वाली नींबू हो तो आप उसे भी काट के डाल सकते हैं, संतरा भी डाल सकते हैं, एक आ, मतलब ऑरेंज होता है वो डाल सकते हैं, मतलब जो भी इस नींबू टाइप का चीज़ है ना तो उसमें से कुछ भी कीनू वगैरह वो भी डाल सकते हैं। इसके बाद मैं इसके अंदर डाल रही हूँ ढेर सारा पानी, और पानी मैं बिल्कुल ही फुल कर दूँगी क्योंकि जितना ज़्यादा रहेगा उतना ज़्यादा हम पीते रहेंगे पूरे दिन। और इस पानी को आपको तीन से चार घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देना है, तो जा कर के ये पानी DETOx water बन पाएगा। जब शाम हो गई, मैंने दोपहर में बनाया था ग्यारह बारह बजे, तो शाम के टाइम ये बन चुका है। अब इसमें डाल रही हूँ आइस एक ग्लास के अंदर, और आइस के बाद थोड़े से पुदीना के पत्ते और जो हमने एक संतरा को काटा था वो, और इसके अंदर जो ये DETOx water है वो मैंने डाल दिया। अब इसे आप इंजॉय कीजिए फैमिली के साथ, फ्रेंड्स के साथ, कोई गेस्ट आए उसको पिलाइए। मतलब ये एकदम सबसे सस्ता और सबसे हल्का और सबसे जल्दी में बनने वाला ड्रिंक है। इसको फटाफट बनाइए, पीजिए, गर्मी भगाइए या फिर अपने वज़न को कंट्रोल कीजिए, इस कोई भी चीज़ में काम आएगा। वीडियो अच्छी लगी है तो शेयर करके लाइक कर दीजिएगा।